हेलो फ्रेंड्स, knolage runner में आप सभी का स्वागत है। आज की कहानी शायद आपके जीवन में उजाला भर देगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की कहानी। सूरज बहुत ही ईमानदार और मेहनती लड़का था। उसका परिवार बहुत बड़ा था। गांव में आमदनी का पर्याप्त साधन नहीं था। वह गांव में बहुत ही सुंदर सुंदर दिए बनाता था, लेकिन वह जितना मेहनत करता था उतनी आमदनी नहीं होती थी। एक दिन वह शहर में जाकर अपना हुनर आजमाने की सोचा और शहर चला गया। सूरज के पास हुनर तो था ही, इसलिए उसे एक ईंटे की भट्टी में काम मिल गया, क्योंकि वह बहुत ही लगन से काम करता था। इसलिए उसने अपने मालिक प्रसाद का दिल कुछ ही दिनों में जीत लिया। काम करते हुए अभी कुछ ही दिन हुए थे कि पूरे देश में महामारी फैल गई, जिसके कारण सभी मजदूर अपने अपने गांव जाने लगे। सूरज भी अपने गांव जाने की तैयारी करने लगा। उसे अपने बूढ़े माँ बाप की चिंता सताने लगी। महामारी फैलने के कारण पूरे देश में लॉकडाउन हो गया। ईंट के भट्टे का काम भी चौपट हो गया। उसके मालिक को भी पता था कि गांव में भी कोई आमदनी का जरिया नहीं रह गया है, इसलिए उसने उसे रोकने का बहुत प्रयास किया। उसे पूरा मजदूरी देने के लिए भी तैयार हो गया, क्योंकि सूरज ने उसका पूरा काम संभाल लिया था। फिर भी वह नहीं माना और अपने गांव वापस आ गया। सूरज गांव के लोगों को जागरूक करने का काम करने लगा कि देश में फैले महामारी से कैसे लड़ा जाए और अपना बचाव कैसे किया जाए। तभी एक दिन सूरज को पता चला कि सरकार गोबर से बने दिए, गमले और अन्य सामान खरीदेगी। सूरज ने गांव के सभी लोगों को समझाया कि गोबर का उपयोग हमारी पुरानी संस्कृति है और अब तो सरकार भी गोबर से बने दिए और अन्य वस्तुएं खरीदेगी। इस प्रकार सूरज ने भी गोबर से सुंदर सुंदर दिए बनाना प्रारंभ कर दिया और अपने साथ साथ गांव के दूसरे लोगों को भी काम करने के लिए प्रोत्साहित करने लगा, जिससे पूरा गांव में उसका मान सम्मान बढ़ने लगा। उसका व्यवसाय तरक्की करने लगा। सूरज के माता पिता बूढ़े होने के कारण उनकी तबीयत ठीक नहीं रहती थी। यह देखकर सूरज ने शहर न जाने का फैसला किया, लेकिन एक दिन सूरज का मालिक प्रसाद उसके गांव उसे अपने साथ ले जाने के लिए पहुंच गया। लेकिन सूरज के माता पिता का स्वास्थ्य को देखकर वह भी बहुत दुखी हुआ। सूरज ने कहा, मेरे माता पिता को इस हालत में छोड़कर नहीं जा सकता, मुझे माफ़ कर दीजिए। भगवान से विनती करता हूँ, यदि मेरे माता पिता की तबीयत ठीक हो जाएगी तो मैं आपके पास आ जाऊँगा। प्रसाद के आंखों में आंसू आ गए। उसने सूरज से कहा, सूरज, तुम तो अपने माता पिता के श्रवण कुमार हो। तुम्हारे जैसा बेटा सभी माँ बाप को मिले। तुमको वापस शहर आने की ज़रूरत नहीं है।
लॉकडाउन के खुलते ही मैं यहाँ तुम्हारे गांव में ही एक ईंटे की भट्टी लगा दूंगा, जिसका तुम ही मालिक रहोगे। तुम्हारा मन होगा तो मुझे उसका थोड़ा बहुत मुनाफा दे देना, अन्यथा नहीं दोगे तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि मैं तुम्हारे पितृभक्ति और स्वामी भक्ति से बहुत ही प्रसन्न हूँ। प्रसाद अपने आंखों में आंसू लिए वापस शहर जाने लगा तो सूरज ने उसे गोबर के दिए भेंट स्वरूप दिया और कहा, मालिक, इस दिए की तरह आपका जीवन भी उजाला से जगमगाता रहेगा। प्रसाद के आंखों से आंसुओं की धारा बहकर उस दिए में गिरने लगे। ऐसा लग रहा था मानो सभी दिए तेल से भर गए हों और बाती के लिए तरस रहे हों। अब कमी थी तो सिर्फ सूरज के साथ रूपी बाती की, जो प्रसाद के जीवन में उजाला कर सकता था। तो दोस्तों, आपने देखा गोबर का उपयोग करना हमारी पुरानी संस्कृति है। गोबर के उपयोग से पर्यावरण भी शुद्ध रहता है, क्योंकि गोबर से बने दिए का उपयोग होने के बाद फेंक देने पर भी वह खरी खाद ही बनेगा, जो हमारे पेड़ पौधे के लिए आवश्यक है। तो चलिए आप और हम सब मिलकर इस दिवाली के पावन पर्व पर गोबर के दिए की रोशनी के साथ साथ अपने जीवन में भी उजाला लाने का प्रयास करें।